C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सब्सक्राइब करें और रहें पल-पल की खबर से हर पल बाखबर कोटा के जेकिलॉन अस्पिताल में अस्पिताल स्टाफ का अमानवी अचहरा देखने में तब आया जब कोटा संभाग के सबसे बड़े जेकिलॉन मातर शेशुचे के साले में सविंदा कर्मचारियों की हर्ताल के चलते बुद्वार को एक गर्भवती महिला ने अस्पिताल के में गेट पर ही बच्चे को जन्म दे दिया इससे पहले एक घंडे तक महिला अस्पिताल के गेट पर प्रसफ पीडा से चडपती रही लेकिन किसी नर्सिंग कर्मचारी या डॉक्टर ने महिला की सुद लेना तक मुनासिप नहीं समझा होटा के MBS अस्पिताल के बाद अब जेकिलोन अस्पिताल के सविंदा कर्मी भी हर्ताल पर उतर आए सविंदा कर्मचारियों की हर्ताल के चलते जेकिलोन अस्पिताल की विवस्तात चर्मरा गई इसी दोरान स्टेशन शेदर निवासी संतोश पाई को प्रसफ पीडा होने पर परिजन उसे आटो में लेकर जेकिलोन अस्पिताल पहुचे थे आटो ट्राइवर महिला को अस्पिताल के गेट पर ही छोड़ कर चला गया वहीं परिजन महिला को अस्पिताल के अंदर ले जाने के लिए स्ट्रेचर ढूनते रहे स्ट्रेचर नहीं मिलने पर इस बीच महिला एक घंटे तक प्रसफीरा में अस्पताल के गेट पर दडबती रही लेकिन कोई नर्सिंग कर्मी या डॉक्टर पीडित महिला की सुद लेने तक नहीं पहुचा आखिरकार महिला की डिलीवरी अस्पताल के गेट पर ही हो गई जिसमें महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया इस दौरान मौके पर मौझूद लोग हर्ताल कर रहे सविंदा कर्मचारिये वा अस्पताल प्रशासन को जम कर कूस्ते नजर आए बच्चे को जन्म देने के बाद मामला अस्पताल अधिक्षक तक पहुचने पर महिला को अस्पताल में भरती किया गया पीडित महिला की ननन देवा बाई ने बताया कि उसकी भाबी संतोष को डिलीवरी पीरियड होने पर अस्पताल लाया गया जहां सविंदा कर्मचारियों की हर्ताल के चलते, समय पर इलाज नहीं मिलने से उनकी डिलीवरी अस्पताल गेट पर ही हो गई करीब एक घंडे तक संदोज बाई गेट पर ही तड़कती रही लेकिन अस्पताल प्रशासन का कोई कर्मचारी वहां नहीं पहुचा अब भी तो आये हम आते हैं और कोटरो रोका कोई तन में तिनी चुटा के गया तो बाद में आये थे सब से अच्छा जब तन लग तो इसे पड़ातर चुने अच्छा तेसे कैसे उठा के हमने हुचारी में डालते लिया है कोई नहीं हार जो नहीं पड़े को बट्सकी पर तो आये हम आते हैं प्यासा तो आते हैं तो इसे चुटे खे नता हैं पूद्टर लोसी है अज़ी सब्सक्ता है